नमस्कार दोस्तों, Garden gyan चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूँ। आज मैं आपके लिए एक बहुत सुंदर सा प्लांट लाया हूँ और वैरायटी वैरायटी का प्लांट दिखाने के लिए मुझे अच्छा लगता है और आप लोग भी डिमांड करते हैं दोस्तों नया नया प्लांट दिखाइए सर, तो इसीलिए मैं नया नया प्लांट लेके आता हूँ। इसको देख के बहुत सारे लोग पहचान गए होंगे, लेकिन बहुत सारे लोग जानते नहीं हैं क्योंकि ये रेयर प्लांट में से एक है दोस्तों। इसे Abutilon pictum बोलते हैं, Chinese lantern, और झुमका की तरह नीचे लटकता हुआ रहता है इसका फूल। और ये पौधा दोस्तों हर नर्सरी में आपको मिलेगा नहीं, ये एक्चुअली गुड़हल का एक वैरायटी है हिबिस्कस का, और टाइगर जैसा रहता है, इसीलिए कोई कोई इसे टाइगर Abutilon भी बोलते हैं। और देखिए दोस्तों, बहुत प्यारा और यूनिक फूल है और इसका फूल तीन चार दिन लास्टिंग करता है। हिबिस्कस जैसे एक दो दिन में फेड हो जाता है, ऐसा नहीं है दोस्तों। और देखिए एक प्लांट में कितना सारा फूल आया है, चारों तरफ फूलों से ये भर गया है और सब फूल देखिए आगे पीछे होके खिलेगा। ये देखिए ये खिलने वाला है, कल परसों खिल जाएगा। और इसे मैं लगाया हूँ दोस्तों छोटे से गमले में, प्लास्टिक का पॉट है, देखिए छः इंच का पॉट है। और नर्सरी से मैं इसे ख़रीद के लाया था करीब डेढ़ महीने पहले। और यहाँ पे देखिए प्लांट काफ़ी हाइट में आ गया था और प्लांट बहुत ऊपर तक चला गया था दोस्तों। यहाँ से मैं इसको प्रूनिंग किया हूँ और इसका कटिंग भी देखिए मैं लगा दिया हूँ और वो भी सक्सेस हो गया है दोस्तों। रूट हार्मोन का मैं यूज किया था और देखिए नीचे इसका रूट भी आ गया है, तो यहाँ पे भी ग्रोथ बहुत बढ़िया चल रहा है दोस्तों। तो इसके केयर के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। प्रोपागेशन तो ये स्टेम कटिंग से हो जाता है और इसका केयर की अगर बात करें तो पॉटिंग मीडिया दोस्तों, नॉर्मल गार्डन सॉइल लीजिए आप सेवेंटी परसेंट और थर्टी परसेंट लीजिए गोबर का खाद और उसको अच्छे से मिला के लगाइए। वेल ड्रेन मीडिया रहना चाहिए, नीचे ड्रेनेज होल आपका रहना चाहिए और पॉट साइज आप ले सकते हैं। प्लांट छोटा है तो छः से आठ इंच और बड़ा प्लांट है तो आप दस से बारह इंच का गमला ले सकते हैं दोस्तों। अगर प्लांट ज़्यादा छोटा है तो ज़्यादा बड़ा गमले में आप मत लगाइए। और पानी दोस्तों, वाटरिंग इसमें ज़्यादा नहीं करना, जब ऊपरी मिट्टी आपका सूख जाए तभी पानी देना दोस्तों इस पर। और फुल सन में इसे रखिए, सन लविंग प्लांट है। सनलाइट अगर इस पर आएगा तो फूल का क्वांटिटी बढ़ेगा और रेगुलर इसमें फूल आएगा, डिजीज फ्री रहेगा ये पौधा दोस्तों। इसका फूल यूनिक कलर में रहता है, इसीलिए देखने में बहुत बढ़िया लगता है। ये देखिए बाई कलर है, लेकिन फूल का साइज दोस्तों बहुत छोटा है। अगर फोटो में आप देखेंगे तो आपको ये बड़ा फूल जैसा लगेगा, लेकिन फूल का साइज बहुत छोटा आता है और नीचे झुका हुआ रहता है, इसीलिए अगर आप फूल को हाथ में उठाएंगे तो इसका अंदर और भी प्यारा दिखता है दोस्तों। ये ऐसे ही खिलता है, पूरा खिलता नहीं है ये प्लांट दोस्तों। जितना ब्रांच आता है उतना फूल देता है, क्योंकि मल्टी ब्रांच रहने पर मल्टी सूट आता है और सब ब्रांच में दोस्तों फूल लग जाता है। और ये एक ऐसा वैरायटी है, कम फर्टिलाइज़र में ज़्यादा फूल देने वाला पौधा है दोस्तों, और वेरी इजी टू केयर है, बिगिनर्स भी लगा सकता है इसे। और अगर आप फर्टिलाइज़र इसमें देंगे ठीक से तो बहुत बढ़िया रहता है। इसमें मैं दिया था दोस्तों एन पी के उन्नीस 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 और दिया था मस्टर्ड केक का लिक्विड, मस्टर्ड केक पाउडर भी दे सकते हैं आप, और उसमें आप डाल सकते हैं डी ए पी। तो बहुत तरह का फर्टिलाइज़र है, कोई भी दे सकते हैं आप। और हर पंद्रह दिन में अगर आप ऐसा करेंगे तो ये फूलों से भरा हुआ रहेगा, क्योंकि ये हैवी ब्लूमर है और रेगुलर इसे फर्टिलाइज़र चाहिए। तो हर पंद्रह दिन में ये सब काम आप करना चाहिए। सर्दियों में तो कुछ नहीं होता है, लेकिन जब गर्मियाँ आता है इसमें मिलीबग लगते हैं। अगर मिलीबग आपका लगता है तो सुपर सोनाटा का स्प्रे करना चाहिए। और एक तारा आता है आपका थाइमोटॉक्सिन, उसे आप स्प्रे कर सकते हैं। मिलीबग से इसे आपको बचाना होगा दोस्तों। गर्मियाँ जैसे ही आते हैं ये सब पौधों में मिलीबग का अटैक होता है, जो सफ़ेद कीड़ा रहता है, चिपचिपी वाला कीड़ा दोस्तों, उससे आपको बचाना है प्लांट को, नहीं तो वो प्लांट प्लांट को डैमेज कर देंगे आपका और फूल का क्वालिटी भी कम कर देंगे। मेरे पास इसका एक पौधा अवेलेबल है, अगर किसी को चाहिए तो मुझे आप व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हैं। और मुझे फ़ोन मत कीजिएगा, मैं मेरा व्हाट्सएप नंबर अक्सर देता हूँ और आपको मेरा व्हाट्सएप नंबर नहीं पता है तो इस वीडियो में भी मैं दे रहा हूँ। लेकिन एक ही प्लांट बचा है दोस्तों, जो पहले मुझे कांटेक्ट करेगा मैं उसको दे दूँगा। और ये प्लांट आपका साइज में भी देखिए बहुत बड़ा है और उड़ीसा के अंदर आप हैं तो बहुत अच्छा है, क्योंकि मेरा लोकेशन उड़ीसा है। अगर आप दूसरे किसी स्टेट से हैं या उड़ीसा के आसपास से हैं तो फिर भी ऑर्डर कर सकते हैं। लेकिन प्लांट दोस्तों पाँच दिन का रिस्क लेके आप बाय कर सकते हैं। पाँच दिन से अगर ज़्यादा ट्रांसपोर्टिंग लगता है तो प्लांट ख़राब भी हो सकता है, तो ट्रांसपोर्टिंग रिस्क आपका रहेगा। मुझे आप अगर बोलेंगे तो मैं प्लांट सेंड कर दूंगा। तो व्हाट्सएप नंबर पे मुझे कांटेक्ट कीजिए, बाकी डिटेल्स मैं वहाँ पे बताऊंगा। दोस्तों आज का ये पौधा आपको कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा। ग्रोथ बहुत बढ़िया था, इसीलिए मैं सोचा आप लोगों के साथ शेयर कर लूँ। और देखिए फूल भी जम के आया है, बहुत सारा फूल दे रहा है। और ये ऑल सीजन फ्लावर है दोस्तों, किसी भी महीने में किसी भी सीजन में फूल देने वाला पौधा है और ऐसा परमानेंट प्लांट ही आपको रखना चाहिए घर में। तो दोस्तों फिर मिलते हैं और एक नए वीडियो में नए पौधों के साथ। नमस्कार।